मुख्यमंत्री घस्यारी योजना का पसु अहार लोहा घाट महुशते ही तूट पड़े उसके उपर वहां के पसु पालक गौर तलब है कि एक लंबे समय के बाद ये पसु अहार लोहा घाट के पसु पालकों के पास पहुचाया गया है आपको बतादे चंपावत जिले में लंबे समय से जल करन्यार कारी मुखमंत्री घस्यारी योजना के तहट पसुपालकों को सस्ती दरों पर मिलने वाले पसु आहर की सप्लाई पिछले कई महीनों से बंद पड़ी हुई थी इसकारण पसुपालकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था पसुपालक बाजार से महंगे दामों में पसु आहर खरीदने को मजबूर थे पसुपालकों के द्वारा मुख्यमंत्री और सहकारता विभाग से पसुआहर की आपूर्ती करने की मांग बार-बार की जा रही थी राय नगर चौड़ी, पार्टन, डेसली, बलाई, बनगाओं, करण करायत, आदी छेत्रों के पसुपालक पसुआहर लेने के लिए पहुँच गए लोहगाट की चान्दमारी साधन साकारी समीति के सचीव महिज बोहरा के मताबिक पसुपालकों को पसुआहर उपलब्द करवाया गया ताकि उसको स्टोर किया जा सके पसुपालकों के द्वारा मुख्यमंत्री और सहकारी समित्यों में सरकार के द्वारा चलाई जा रही मुख्यमंत्री घस्यारी योजना के द्वारा चलाई जुपलब्द करानी के मांगी है ताकि छेतर के पसुपालकों कोई से योजना का लाब मिलता रहे और उनके जानवर सुरक्षित रहे पसुबहार को लेकर आपको बता दें पसुबालकों में जबरजस्त अफरात अफ्री का माहौल रहा उसमें कंटिनियो जो दो गारी है रोज आनी जाएंगे कि सरकार से जादे से जादा यहां पर यह पसुबाल बेजा जाए क्योंकि देख भी रहे हो आप यह सामने ही है आपके सामने है कितनी बीड हो रही है बहुत दूर दूर से कई दूर दूर से लोग आये हुए है और इपी न्यूस नाइन के लिए लोहागार से लक्षमन सिंग बिस्ट की रिपोर्ट